Hello everyone, welcome to today's video. Crypto market super bullish है, ऑल टाइम हाई पे ऑल टाइम हाई ब्रेक होती जा रही है, लेकिन मार्केट में एक चीज़ की कमी है एंड वो चीज़ है एक अच्छे कंटेंट की, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं अब नए आ रहे हैं मार्केट में, स्पॉट में बहुत सारे लोग घुसते हैं एंड धीरे धीरे वो ग्रेजुएट होते हैं फ्यूचर्स में, लेकिन फ्यूचर्स कंटेंट ज़्यादा है नहीं मार्केट में, जहाँ से आप बेसिक से स्टार्ट करो, what things you should avoid, या तो मीडियम लेवल पे होता है या तो एडवांस लेवल पे होता है। तो यहाँ पे मैं सोचा कि एक चलो वीडियो बनाते हैं जिसमें फ्यूचर्स जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो स्टार्ट करना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो होगी। मैं आपको बेसिक बताऊंगा सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे बनाते हैं एंड क्या गलतियां हैं जो फ्यूचर्स में इनिशियली इंसान करेगा एंड उससे उसको लॉस होगा, तो वो गलतियां आप अवॉइड कर लोगे, क्योंकि मैंने तो वो गलतियां करी थी एंड बहुत सारा पैसा भी लूज़ किया था। मैं ऑलरेडी कॉलेज की फ़ीस भर चुका हूँ इसके, तो आप लोगों के लिए फ्री में मैं यहाँ पे ज्ञान दे सकता हूँ। This video is sponsored by Bitget, जिसके प्लेटफॉर्म के बारे में मैं थोड़ा बहुत आपको बताऊंगा। उनके प्लेटफॉर्म पे ही हम आपको फ्यूचर्स दिखा देंगे, सेम ही होता है ऑलमोस्ट सारे प्लेटफॉर्म पे, तो आप कोई और यूज़ करते हो वहाँ पे भी वो चल जाएगा, लेकिन अगर आप Bitget यूज़ करना चाहते हो तो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। चलो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। ऑलराइट, तो स्टार्ट करते हैं Bitget के प्लेटफॉर्म से ही एंड यहाँ पे आपके पास अलग-अलग ऑप्शंस होते हैं। स्पॉट ट्रेडिंग एक ऑप्शन होता है, futures ट्रेडिंग होता है, trading bot, copy trading, demo trading, etcetera etcetera. तो ये सारी चीज़ें होती क्या है, मतलब not on just Bitget और एक्सचेंजेस पे भी ये ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं। तो डिफरेंट काइंड ऑफ ट्रेडिंग होती है, spot and futures, derivatives, and इनमें मेन डिफरेंस ये होता है कि आपको लेवरेज दिया जाता है फ्यूचर्स में कंपेयर टू स्पॉट ट्रेडिंग। अब लेवरेज क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले स्पॉट ट्रेडिंग क्या होता है, तो स्पॉट बेसिकली होता है बाय या सेल करना, मतलब आपने एक bitcoin बाय किया, आपके पास एक bitcoin आ जाता है, आप उस bitcoin को विड्रॉ करो, उसको सेल करो, जो भी करो, वो bitcoin आपका है। तो that is spot trading, जो कि मैक्सिमम लोग ऑलरेडी कर रहे हैं। अब बात आती है futures ट्रेडिंग की। तो futures ट्रेडिंग क्या होता है? futures ट्रेडिंग बेसिकली आप कॉन्ट्रैक्ट ट्रेड करते हो। किस चीज़ का कॉन्ट्रैक्ट? सो बेसिकली मान लो मुझे लग रहा है कि bitcoin जो है यहाँ से ब्रेकआउट करेगा और यहाँ से ऊपर जाएगा, राइट? एंड मेरे पास छः हज़ार डॉलर हैं, लेकिन यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा कन्विंस्ड हूँ कि मार्केट यहाँ से जो है बूम करेगा, क्योंकि लास्ट टाइम भी ऐसा ही हुआ था, मार्केट ने लास्ट टाइम भी इधर से ब्रेकआउट करके बूम किया था। तो यहाँ पे हाई चांस मुझे लग रहा है कि मार्केट बूम कर सकता है। तो मैं क्या करूँगा, मार्केट से मैं उधार ले लूँगा कि भाई मुझे ना छः हज़ार डॉलर का कोलैटरल दो और मुझे सिक्सटी थाउजेंड डॉलर्स दे दो, क्योंकि मैं पूरा एक bitcoin जो है यहाँ पे खरीदना चाहता हूँ इस वेव को राइड करने के लिए, ठीक है। तो सिक्स थाउजेंड डॉलर्स से कितना मल्टीप्लाई आप करोगे to get sixty thousand dollars, ten आप मल्टीप्लाई करोगे तो that is ten x leverage, ठीक है। इस तरीके से लेवरेज वर्क करती है। बट अब आप ये सोचोगे यार छः हज़ार डॉलर लेके कोई मुझे साठ हज़ार डॉलर क्यों देगा, राइट? तो इसमें एक कैच होता है, वो कैच होता है कि अगर आपने टेन एक्स लेवरेज ली है तो वन परसेंट मार्केट अगर ऊपर गया तो आपका होगा टेन परसेंट प्रॉफिट, राइट?
एंड अगर वन परसेंट मार्केट नीचे गया तो आपका होगा टेन परसेंट लॉस। यहाँ तक सिंपल है। लेकिन अगर मार्केट टेन परसेंट नीचे चला गया तो आपका हो जाएगा हंड्रेड परसेंट लॉस, आपका पूरा छः हज़ार डॉलर हो जाएगा लिक्विडेट, आपका कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा ख़त्म। तो इस तरीके से futures trading जो है वर्क करती है। अब futures trading का जो प्लेटफॉर्म है Bitget, इसके बारे में थोड़ा मैं आपको बताता हूँ, फिर हम ये कंसोल के बारे में बात करेंगे। कंसोल कैसे वर्क करता है, क्रॉस क्या होता है, आइसोलेटेड क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। कितने लेवरेज से आपको स्टार्ट करना चाहिए, लॉन्ग क्या होता है, शॉर्ट क्या होता है, ओपन क्या होता है, क्लोज क्या होता है, ऑर्डर बुक कैसे पढ़ते हैं, रेजिस्टेंस कैसे लगाते हैं, वॉल्यूम कैसे देखते हैं, ये सब हम कवर करेंगे। उससे पहले Bitget के बारे में बात करते हैं। Bitget दुनिया का फोर्थ लार्जेस्ट exchange है, काफी टाइम से ऑपरेट कर रहा है एंड यहाँ पे बहुत सारे पेयर्स अवेलेबल हैं। अगर आप फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट्स में देखोगे तो बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स अवेलेबल हैं, तो लार्ज वेराइटी ऑफ पेयर्स आपको मिल जाते हैं टू ट्रेड। इसके अलावा कॉइन एम फ्यूचर्स हैं, यूएसडीसी एम फ्यूचर्स हैं, मतलब कॉइन्स के थ्रू भी आप फ्यूचर कर सकते हो, यूएसडीसी वाले भी कर सकते हो एंड फिर परपेचुअल वगैरह यहाँ पे सब है। स्पॉट में इनके पास और भी ज़्यादा पेयर्स हैं कंपेयर टू फ्यूचर्स, तो जल्दी जल्दी कॉइन लिस्ट होते हैं। इंडियन एक्सचेंजेस में आने में थोड़ा टाइम लगता है, तो यहाँ पे इंटरनेशनल एक्सचेंजेस में अकाउंट बनाना I think एक स्मार्ट डिसीजन रहता है, क्योंकि बुल मार्केट आएगा, बहुत सारे नए कॉइन्स आएंगे, आपको नहीं पता कौन सा कॉइन कौन से एक्सचेंज पे पहले लॉन्च होगा, तो बेटर रहता है कि आपके पास एक्सचेंजेस में सेटअप होने चाहिए ताकि जल्दी जल्दी आप अपॉर्चुनिटीज मिस ना कर सको। इसके अलावा सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है इंटरनेशनल exchange यूज़ करने में कि यूएसडीटी कैसे बाय करें, क्योंकि यूपीआई तो चलता नहीं है। तो इन्होंने यहाँ पे यूपीआई इंटीग्रेशन का ऑप्शन दे रखा है, ऑन रैम्प के थ्रू ये यूपीआई इंटीग्रेट करते हैं, मतलब आप यूपीआई से पे करोगे आपके पास यूएसडीटी आ जाएगा। इसके अलावा इनके पास P2P भी है, पर इनका P2P Binance P2P से थोड़ा सा डिफरेंस है, क्योंकि बाइनांस P2P में क्या होता है कि ये लोग फॉर प्रॉफिट P2P करते हैं, लेकिन इनका P2P थोड़ा सा डिफरेंट है because ये फॉर प्रॉफिट नहीं करते, तो number of people who will sell are low, तो यहाँ पे chances of account banning minimise हो जाती है। अब ऑन रैम्प के थ्रू कैसे डिपॉजिट करना है उसके लिए मैं आपका एक ट्यूटोरियल लिंक होगा वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप कर सकते हो। Bitget का लिंक भी नीचे आपको मिल जाएगा। कुछ और चीज़ें होती है जो exchange चूज करने से पहले हमें देखनी होती है कि टोटल ट्रेडेड वॉल्यूम कितना है, कितने टाइम से ये exchange है, बेयर मार्केट में इसका क्या हाल था, क्या ये ग्रो हुआ या नहीं हुआ। तो Bitget currently 1500 plus employees हैं इनके, they have doubled their market share in the bear market. Currently इनकी टेन बिलियन डॉलर्स की twenty four hour trading volume है, सिक्स हंड्रेड प्लस कॉइन इनके प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है। तो इस तरह स्ट्रॉन्ग exchange, थोड़ी अच्छी लेगेसी है इनकी। तो if you are looking for a centralise exchange to trade futures और buy in spot, do copy trading, demo trading etcetera, तो you Bitget का लिंक मैं नीचे डाल दूंगा। अब बात करते हैं कि ये फ्यूचर्स में आगे क्या करते हैं। तो फ्यूचर्स में आपके पास एक होती है ऑर्डर बुक, जो कि आपको ऑर्डर दिखाती है, या यहाँ पे होते हैं मार्केट के ट्रेड्स, तो मार्केट में करंटली क्या ट्रेड्स हो रहे हैं रियल टाइम दिखाता है। ऑर्डर बुक आपको दिखाता है कि ऊपर नीचे तक कहाँ कहाँ तक लगे हैं। तो बाइंग ऑर्डर जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे 235 bitcoin के बाय ऑर्डर्स लगे इस एरिया में, सेल ऑर्डर्स लगे इस एरिया में। यूजुअली इसका कुछ खास मीनिंग होता नहीं है क्योंकि ये सब चीज़ें जो है वेल्स मैनिपुलेट कर सकते हैं, बट आपको एक रफ आइडिया दे देता है कि कहाँ पे अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, कहाँ पे स्ट्रॉन्ग साइड हमें देखने को मिल सकता है, राइट। तो अब यहाँ पे सबसे पहले आपको सीखना होता है कि सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे बनाएं। उससे पहले हम ये वाला कंसोल देख लेते हैं। तो क्रॉस वर्सेस आइसोलेटेड क्या होता है। तो क्रॉस का मतलब होता है कि मान लो आपने वन थाउजेंड डॉलर्स डाले अपने फ्यूचर्स के अकाउंट में एंड कोई ट्रेड आप क्रॉस में लेते हो तो वो पूरा वन थाउजेंड डॉलर्स का लिक्विडिटी यहाँ पे यूज करता है। मतलब कि हंड्रेड परसेंट लॉस होने के बाद भी अगर आपका केवल दो सौ डॉलर का लॉस हो रहा है तो आपके पास स्टिल मार्जिन रहेगा, आपका लिक्विडेशन प्राइस ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगा। तो this helps you avoid liquidation. तो आप तो बोलोगे तो बढ़िया है, लिक्विडेट ही नहीं होंगे, लेकिन इसमें एक कैच है। अगर आपने मान लो मल्टीपल ट्रेड्स खोले हुए हैं, सारे के सारे क्रॉस में हैं एंड मार्केट में लिक्विडेशन कोई एक का हो जाता है, मतलब कि बहुत ही दूर अगर लिक्विडेशन है फिर भी वो हिट हो गया तो सारा का सारा आपका मार्जिन चला जाएगा, आपके सारे ट्रेड्स यहाँ पे लॉस में चले जाएंगे, आपका सारा ट्रेड लिक्विडेट हो जाएगा। तो क्रॉस में ये रिस्क रहता है क्योंकि आप पूरे अकाउंट को एक साथ यूज़ करते हो हर ट्रेड में। अगर आपको ये अवॉइड करना है कि भाई एक कॉइन मान लो अचानक से डंप कर गया, आपका सब लिक्विडेट हो गया, ये ना हो तो आप आइसोलेटेड ट्रेड खोलो। आइसोलेटेड ट्रेड में क्या होता है कि अगर आपने हज़ार डॉलर में से सौ डॉलर अपॉइंट करा है उस ट्रेड के लिए, तो जैसे ही हंड्रेड डॉलर्स के ऊपर का लॉस होगा वो ऑटोमेटिकली लिक्विडेट हो जाएगा। इससे आप लिक्विडेशन थोड़ी अवॉइड कर सकते हो। Personally I suggest for beginners isolated रहो। एंड इसके बाद हम आते हैं लेवरेज पे। तो लेवरेज यहाँ पे अवेलेबल है आपके पास 125x तक। तो 125x का मतलब होता है कि एक परसेंट ऊपर गया तो 125% का प्रॉफिट हो जाएगा, which looks very very nice. लेकिन अगर 1% नीचे गया तो आपका मार्केट लिक्विडेट हो जाएगा। तो 1x से 125x अवेलेबल है। फॉर बिगिनर्स I suggest कि you stay below 4x leverage. और लोगों को देख के ट्रेड मत करो, आप अपने हिसाब से ट्रेड करो। I think come leverage में रहो, स्टार्ट करो, स्लो सीखो। इसके बाद यहाँ पे होता है कि परसेंटेज कितना आप यूज़ करना चाहते हो अपने करंट मार्जिन अकाउंट का, and buy long sell short. तो बाय लॉन्ग मतलब होता है कि बुलिश, your betting की मार्केट ऊपर जाएगा। बाय शॉर्ट सेल शॉर्ट का मतलब होता है बेयरिश, का मतलब है कि मार्केट नीचे जाएगा। ठीक है, दोनों चीज़ें यहाँ पे आप समझ गए। अब हम आते हैं इस एरिया में। तो यहाँ पे मैं केवल सपोर्ट रेजिस्टेंस का मतलब बताऊंगा because that is the most important thing. Support resistance कैसे बनाते हैं एक्यूरेट। तो वन वीक पे हम यहाँ पे स्विच करेंगे तो आपको क्या है वीकली में देखना होता है सपोर्ट रेजिस्टेंस सबसे पहले, क्योंकि जितना लंबा टाइम फ्रेम होता है उतना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या रेजिस्टेंस होता है। तो सबसे पहले हम वीकली में देखते हैं। तो यहाँ पे हम बना सकते हैं रेजिस्टेंस। आप देख सकते हो वीकली में ये एरिया है रेजिस्टेंस का। रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है कि यहाँ से मार्केट प्राइस के नीचे जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसके बाद हम बनाते हैं सपोर्ट। तो सपोर्ट का एरिया हमें कुछ इस एरिया में दिख रहा है सबसे पहले तो। इसके बाद हम थोड़ा जूम इन करते हैं क्योंकि यहाँ पे स्ट्रक्चर उतना क्लियर नहीं है, तो हम वन डे पे आते हैं, वहाँ पे हमें थोड़ा और अलग स्ट्रक्चर दिखने लग जाएगा एंड यहाँ पे हमें और जोन्स दिखने लग जाएंगे। तो वन वीक का जो रेजिस्टेंस है that is stronger than one day का रेजिस्टेंस, क्योंकि जितना बड़ा टाइम फ्रेम उतना स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस। अब वन डे में क्या है, हम थोड़ा और रिसेंटली चलते हैं एंड यहाँ पे वन डे की चीज़ें हम प्लान करते हैं। तो वन डे में अगर हम बनाएंगे तो this is the support for us. यहाँ से आप देख सकते हो सपोर्ट था, फिर मार्केट यहाँ से ऊपर गया, मार्केट क्रैश किया लेकिन यहीं से बाउंस कर गया। तो सपोर्ट इस तरीके से आपको हेल्प करता है आइडेंटिफाई करने में। अब यहाँ पे हमें दिख रहा है कि ये तो वीकली सपोर्ट है, राइट। तो अब डेली सपोर्ट के थ्रू भी आप ये कर सकते हो, but I will keep weekly here right now क्योंकि द ट्यूटोरियल.
एंड यहाँ पे अब हमारे पास एक रेंज एस्टैब्लिश हो गई। तो रेंज में क्या है, ऊपर सपोर्ट, नीचे सपोर्ट, ऊपर रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस से यूजुअली प्राइस नीचे जाएगा, सपोर्ट से यूजुअली प्राइस बाउंस करेगा, अनलेस ये सपोर्ट रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाता है। अगर मान लो आपने यहाँ पे शॉर्ट करा हुआ है बट ये एरिया ब्रेक हो गया, तो आपको पता है कि market can turn bullish now, मैं अपना शॉर्ट कट कर लेता हूँ। सिमिलरली अगर आपने यहाँ पे मान लो लॉन्ग किया हुआ है एंड मार्केट इसको नीचे ब्रेक कर देता है, तो फिर आप जो है अपना लॉन्ग जल्दी कट कर सकते हो। तो सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको जज करने में यहाँ पे हेल्प करते हैं। यूजुअली सपोर्ट से बाउंस होता है एंड यूजुअली रेजिस्टेंस से रिजेक्शन होता है, मतलब प्राइस नीचे आता है। Usually is the important term here, it can go up also, it can go down also. बस प्रोबेबिलिटी जो है आपको हेल्प करता है फिगर आउट करने में। That is it. So that was your lesson number one on how to start futures trading. Support resistance सबसे इंपॉर्टेंट है पहले सीखना। कंसोल से आप लोग प्रैक्टिस करो, कम लेवरेज पे प्रैक्टिस करो, कम मार्जिन पे प्रैक्टिस करो, जिससे फ्यूचर्स की थोड़ी आदत लगने लग जाए। Twenty x, thirty x, forty x बहुत अच्छा लगता है स्क्रीनशॉट में, लेकिन वो सब स्कैम होता है। कोई भी रीजनेबल आदमी जो कि पूरे दिन कंप्यूटर पे नहीं बैठा रहता, वो थर्टी फोर्टी एक्स का लेवरेज नहीं लेता है। वो ट्रेडर्स अलग होते हैं, those are called breakout trading. Please उससे स्टार्ट मत करो, स्टार्ट विद टू थ्री एक्स। अब आप बोलोगे यार टू थ्री एक्स में तो प्रॉफिट ही नहीं बन रहा। Did a video series in August, हमने एट मंथ्स में सिक्स एक्स करके दिखाया था फोर हंड्रेड डॉलर्स का पोर्टफोलियो। तो पहले आप वो रेप्लिकेट करने की कोशिश करो, तब आप हाई मार्जिन हाई लेवरेज पे जाना, बिकॉज फ्यूचर्स बहुत ही ज़्यादा एक एडिक्शन, एक गैम्बल की तरह लगता है। एंड इसमें अगर आप एक clear mind and without panicking नहीं जाओगे तो you will definitely hundred percent of the time lose money. But it is also very rewarding, क्योंकि आपके पास सिक्स थाउजेंड डॉलर से पूरा एक bitcoin लॉन्ग करने की एबिलिटी हो जाती है। तो इस चीज़ को याद रखना, it's a two double edged sword, दो धारी तलवार है। Thank you for watching, go check out Bitget and thank you for them for sponsoring this video.
Hash से कैश और उसी कैश से हैश, मुझको चाहती स्ट्रॉन्ग वीड नाले कैश द सैश। मुझे याद न बीती रात पर कल की बात, मेरी बला से सारे पहुँचे भाड़। ये।